नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
रविवार को लॉकडाउन में छूट और छठ पूजा की गाइडलाइन पर निर्णय आज। मुख्यमंत्री hemant Soren की अध्यक्षता में राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार की शुक्रवार को बैठक होगी। इस दौरान राज्य में कोरोना संक्रमण का मूल्यांकन किया जाएगा। देखा जा रहा है कि त्योहारों के बाद राज्य में संक्रमण पॉजिटिविटी दर में बढ़ोतरी हो रही है। पूरे हालात की समीक्षा के बाद राज्य में लागू पाबंदियों और छूट पर निर्णय लिया जाएगा। इस बात की भी पूरी संभावना है कि महापर्व छठ को लेकर सरकार गाइडलाइन जारी करेगी। जानकारी के अनुसार राज्य में रविवार को लॉकडाउन पाबंदियों पर सरकार छूट देने से पहले कोरोना संक्रमण की समीक्षा करेगी। हालांकि कुछ संगठनों ने त्योहारों को देखते हुए रविवार को बाजार खोलने की मांग की है। सरकार गौर करेगी और छूट या पाबंदी पर कोरोना संक्रमण को देखते हुए ही निर्णय लेगी। यह भी देखा जा रहा है कि लोग कोविड समुचित व्यवहार के प्रति लापरवाही बरत रहे हैं। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि अगले आने वाले एक सप्ताह तक झारखंड का मौसम शुष्क रहने की संभावना है। राज्य में किसी प्रकार का सिनोप्टिक फीचर का असर नहीं है। राज्य में अगले दो दिनों तक किसी जिले के तापमान में कोई बड़ा बदलाव होने की संभावना नहीं है, मगर इसके बाद तापमान में एक बार में तीन डिग्री कमी आने की संभावना है। इससे अचानक से ठंड बढ़ेगी। इस दौरान लोगों को सुबह और शाम में खास परेशानी होगी। अगले एक सप्ताह तक राज्य के किसी भी हिस्से में बारिश होने की संभावना न के बराबर है। जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप सिमडेगा में आयोजित ग्यारहवीं हॉकी नेशनल महिला जूनियर हॉकी चैंपियनशिप में झारखंड महिला टीम ने गुरुवार को हॉकी महाराष्ट्र को तीन एक से पराजित कर लगातार तीसरे वर्ष फाइनल में जगह बनाई है। वहीं हॉकी हरियाणा ने चंडीगढ़ को तीन दो से हराकर फाइनल में पहुंची। बता दें 29 अक्टूबर को झारखंड और हरियाणा टीम के बीच भिड़ंत होगी। गुरुवार को खेले गए सेमीफाइनल मैच में हॉकी झारखंड ने महाराष्ट्र को तीन एक से पराजित कर सेमीफाइनल में पहुंची। झारखंड की टीम की ओर से चौदहवें मिनट में रोशनी कुमारी, बयालीसवें मिनट में दीपिका सोरेन एवं पचासवें मिनट में काजल बाड़ा ने एक एक गोल किया। वहीं महाराष्ट्र टीम की ओर से एकमात्र गोल सत्तरवें मिनट में काजल ने किया है। झारखंड के लिए 31 अक्टूबर का दिन ऐतिहासिक, 24 विद्यार्थी चलाएंगे संसद। विधानसभा द्वारा पहली बार आयोजित हो रहे छात्र संसद के लिए चयन की प्रक्रिया पूरी हो गई है। राज्य भर से 24 छात्रों का चयन किया गया है, जिसमें हर जिले से एक छात्र हैं। इनमें रांची से स्मृति राज शामिल हैं। बता दें चयनित छात्रों में आठ लड़कियां भी हैं। विभिन्न विश्वविद्यालयों व कॉलेजों के चौरानवे में से 24 छात्रों के चयन के लिए बुधवार को विधानसभा में निर्णायक मंडली बैठी, जिनमें तीन अलग अलग पैनल से ऑनलाइन साक्षात्कार किया। पैनल के सामने छात्रों ने प्रस्तुतिकरण दिया। प्रत्येक पैनल में चयन समिति के चार सदस्य शामिल थे।
छत्तीसगढ़ के राज्य उत्सव 2021 में शामिल हुए CM Hemant. Jharkhand CM Hemant Soren गुरुवार को छत्तीसगढ़ के रायपुर पहुँचे। रायपुर स्थित साइंस कॉलेज मैदान में आयोजित आदिवासी नृत्य महोत्सव एवं राज्योत्सव 2021 के उद्घाटन समारोह में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। झारखंड सीएम श्री सोरेन ने इस समारोह के लिए छत्तीसगढ़ सीएम भूपेश बघेल की सराहना भी की। इससे पहले पत्रकारों से बात करते हुए नक्सलवाद पर रोकथाम के लिए छत्तीसगढ़ के साथ मिलकर काम करने की बात दोहराई। बता दें, रायपुर में आदिवासी नृत्य महोत्सव एवं राज्योत्सव 2021 के उद्घाटन समारोह में शामिल होने पर झारखंड सीएम hemant सोरेन ने छत्तीसगढ़ सीएम भूपेश बघेल को इस कार्यक्रम के लिए बधाई दी है। आंध्र प्रदेश से रेस्क्यू कर पंद्रह युवती पहुँची चाईबासा। झारखंड की पंद्रह युवतियों को आंध्र प्रदेश के गुडूर से रेस्क्यू किया गया। गुडूर के एक कंपनी में कार्यरत इन युवतियों से बीमारी में भी जबरन काम लिया जाता था। इतना ही नहीं, काम पर नहीं आने पर युवतियों का मोबाइल भी तोड़ दिया जा रहा था। वहीं कैंपस से बाहर निकलने की भी मनाही थी, लेकिन किसी तरह यहाँ की युवतियों ने चाईबासा के कोल्हान हेल्पिंग हैंड से संपर्क कर मदद की गुहार लगाई थी। इसी बात पंद्रह युवतियों को रेस्क्यू कर चाईबासा लाया गया। गढ़वा में केसीसी लोन का हाल बेहाल। किसानों की समस्याओं को लेकर चल रहे आंदोलन के बीच गढ़वा जिले में किसानों को नाम पर बड़ी बड़ी बातें करने वाले प्रशासनिक पदाधिकारी एवं बैंक कर्मी ऋण देने के मामले में उदासीन रवैया अपनाए हुए हैं। खरीफ के मौसम में आवेदन देने वाले किसानों को रबी फसलों का समय शुरू हो जाने पर भी ऋण नहीं मिल पाया है। बता दें, किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड के तहत मिलने वाले ऋण को लेकर पिछले करीब छह माह से जिले में अभियान चलाया जा रहा है, लेकिन किसानों को ऋण के बदले सिर्फ आश्वासन मिल रहा है। लकवा दिवस पर जाने, पाँच घंटे के अंदर ठीक किए जा सकते हैं लकवा के मरीज। विश्व स्ट्रोक लकवा दिवस पर इस बार का थीम है मिनट कैन सेव लाइफ है, जिसके माध्यम से यह बताने का प्रयास किया गया है कि किसी भी होने वाले लकवे के लिए एक मिनट भी मायने रखता है। राजधानी के न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर उज्जवल राय बताते हैं कि स्ट्रोक, जिसे हिंदी में लकवा या पक्षाघात भी कहते हैं, वो आज पूरे भारत में मौत का तीसरे सबसे बड़ा कारण बन चुका है। स्ट्रोक के बाद अगर समय से अस्पताल पहुंचाया जाए तो पाँच घंटे के अंदर ठीक भी किया जा सकता है। झामुमो के दो केंद्रीय सदस्य सहित एक दर्जन कार्यकर्ता पार्टी से निष्कासित। झामुमो के केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन के निर्देश पर महासचिव सह प्रवक्ता विनोद कुमार पांडे ने 28 अक्टूबर को चतरा जिले के एक दर्जन नेताओं व कार्यकर्ताओं को संगठन से बाहर का रास्ता दिखा दिया है।
बता दें, पार्टी से निष्कासित किए गए नेताओं व कार्यकर्ताओं में दो केंद्रीय सदस्य हैं। इन सभी का निष्कासन छह वर्षों के लिए हुआ है। उनके ऊपर पार्टी विरोधी कार्य करने का आरोप है। जिला अध्यक्ष पंकज कुमार प्रजापति की अनुशंसा पर केंद्रीय अध्यक्ष ने यह निर्देश जारी किया है। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ बासठ है। भारत में चौदह हज़ार दो सौ सतासी नए कोरोना के मरीज मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख पचपन हज़ार एक सौ अस्सी है। Jharkhand High court में पुलिस रेडियो एवं सब इंस्पेक्टर नियुक्ति मामले में सुनवाई। Jharkhand High court के justice doctor S N Pathak की अदालत में पुलिस रेडियो सब इंस्पेक्टर नियुक्ति के मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने राज्य सरकार से जवाब मांगा है। कोर्ट ने सरकार से पूछा कि प्रार्थी की शैक्षणिक योग्यता इस नियुक्ति के लिए विचारणीय है या नहीं। इस पर राज्य सरकार को 9 दिसंबर तक कोर्ट में जवाब दाखिल करना है। इस संबंध में दुष्यंत कुमार की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। ट्रेन में पटाखे व अन्य विस्फोटक लेकर चलेंगे तो होगी जेल। दीपावली को लेकर रेलवे प्रशासन ने सतर्कता बढ़ा दी है। दीपावली और छठ पर्व पर यात्रियों की भीड़ का देखते हुए 15 नवंबर तक रेलवे स्टेशनों और ट्रेनों में विशेष अभियान चलाया जाएगा। इस दौरान विस्फोटक व ज्वलनशील पदार्थ के साथ पकड़े जाने पर तीन साल की जेल भी हो सकती है। बता दें, आरपीएफ धनबाद के कमांडेंट हेमंत कुमार ने बताया कि ट्रेनों में सघन जांच अभियान शुरू हो गया है। यास तूफान प्रभावितों के लिए केंद्र ने दिए 200 करोड़ रुपए। यास तूफान से नुकसान की भरपाई के मद में केंद्र से राज्य को मिले 200 करोड़ रुपए अब वापस लौटाने पड़ सकते हैं। बता दें, ऐसे में राज्य में हुए नुकसान की भरपाई राज्य आपदा मोचन निधि से करने की तैयारी है। एसडीआरएफ सरप्लस फंड होने के चलते यास तूफान मद में मिले 200 करोड़ रुपए की वापसी लगभग तय मानी जा रही है। हालांकि राज्य सरकार ने अब तक केंद्र को अपनी रिपोर्ट नहीं दी है। झारखंड में 325 स्कूल ऑफ एक्सीलेंस की तैयारी शुरू। राज्य के 325 स्कूल ऑफ एक्सीलेंस को लेकर सरकार ने तैयारी शुरू कर दी है। 80 स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का संचालन अगले शैक्षणिक सत्र से करने के बाद इन स्कूलों को शुरू किया जाएगा। बता दें, इससे पहले चयनित सभी 325 स्कूल ऑफ एक्सीलेंस के प्रधानाध्यापकों और एक एक शिक्षकों को लीडरशिप ट्रेनिंग दी जाएगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सभी जिलों से इन स्कूलों के प्रधानाध्यापक और एक एक शिक्षकों से संबंधित जानकारी मांगी है। सभी जिले इन स्कूलों का नाम, प्रधानाध्यापक और शिक्षक का नाम, फ़ोन नंबर, व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी देने का निर्देश दिया है।
एकलव्य मॉडल स्कूल में नामांकन के लिए परीक्षा 31 को। राजधानी में एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय में नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग द्वारा संचालित एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालयों में शिक्षण सत्र 2021-22 में नामांकन के लिए आठ सौ चौरासी आवेदन प्राप्त हुए हैं। इसमें कक्षा छः, सात और आठ में नामांकन के लिए आए आवेदन शामिल हैं। बता दें, प्राप्त आवेदन के आधार पर शहर के तीन स्कूलों में 31 अक्टूबर को परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। परीक्षा सुबह ग्यारह बजे से डेढ़ बजे तक निर्धारित है। धोती साड़ी वितरण में गड़बड़ी, दो राशन दुकान सस्पेंड, दस पर कार्रवाई। बाघमारा क्षेत्र के जन वितरण प्रणाली की दुकानों द्वारा लाभुकों को दी जाने वाली सरकारी अनाज व साड़ी धोती के वितरण में अनियमितता की शिकायत के आलोक में बाघमारा बीडीओ ने बुधवार को पीडीएस दुकानों का औचक निरीक्षण किया। बीडीओ ने बताया कि दो पीडीएस दुकानदार कपिलेश्वर प्रसाद माटीगढ़ा व गौरी शंकर रवानी खरखरी की दुकान को सस्पेंड करने के लिए प्रस्ताव जिला को भेज दिया गया है, जबकि अन्य दस दुकानों को शोकाज किया गया है। सहायक पुलिसकर्मियों के समर्थन में उतरे अभिभावक। पिछले चार वर्षों से जनता की सुरक्षा और शांति व्यवस्था में लगे सहायक पुलिसकर्मियों की मांगों के समर्थन में अब उनके अभिभावक भी सड़क पर उतर कर आंदोलन करने लगे हैं। बता दें, सहायक पुलिसकर्मियों के अभिभावकों ने गुरुवार को मांगों को लेकर स्थानीय कचहरी मैदान में धरना दिया। मौके पर एक सहायक पुलिसकर्मी के पिता रामध्यान सिंह ने कहा कि उनके बच्चे चार वर्षों से जान जोखिम में डालकर पुलिस के साथ काम कर रहे हैं, पर सरकार उनके साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। कल से आपको पूरी खबर मिलेंगे, तो वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.